Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं mera baalam thanedaaR। तो फ्रेंड्स, आप आगे देखेंगे कि व्योम आता है और कहता है कि अब आप तो मेरे पापा बन गए हो पापा, और उनको गले लगा लेता है और फिर अपनी माँ से कहता है कि अब हम लोग कंप्लीट फैमिली बन गए, अब ये हमेशा मेरे पापा रहेंगे। तो सिद्धार्थ कहता है मैं पहले भी तुम्हारा पापा था और अब हमेशा पापा ही रहूँगा। इधर बीच में दृष्टि बोलती है लेकिन फिर उसकी कोई नहीं सुनता। इधर आप देखेंगे कि बुलबुल देख, देखती है और कहती है कि देखा आपने कि इधर व्योम कितना खुश है, मैंने व्योम की खुशी के लिए ये सब किया है। लेकिन वीर नहीं मानता, वीर बहुत गुस्सा करता है और वीर कहता है कि नहीं, ये पापा नहीं है तुम्हारे। और ये बात बानी को बहुत बुरी लगती है, बानी रोने लगती है और बानी वहाँ से भाग जाती है, कहती मैं जा रही हूँ घर छोड़ के। और बानी भागती हुई जा रही होती है, पीछे से सिद्धार्थ बानी को बचाने के लिए भागता है और सिद्धार्थ के पीछे वीर होता है, वो भी भागता है बानी को बचाने के लिए। लेकिन इधर सामने से एक ट्रक आ रहा होता है और आप देखेंगे कि सिद्धार्थ वानी को बचाने के चक्कर में उसको तो हटा देता है लेकिन खुद ट्रक के सामने आ जाता है और वो उसको लग जाती है, वो ट्रक से टकरा जाता है और वहीं पर बेहोश हो जाता है, गिर जाता है। सभी लोग देख कर रह जाते हैं और सभी लोग घबरा जाते हैं। इधर वानी देखती है कि सिद्धार्थ नीचे गिर गया है और वो बेहोश हो गया है। वानी सिद्धार्थ को ज़ोर से चिल्लाती है, कहती है सिद्धार्थ, और फिर वो बहुत रोने लगती है। इधर आप देखेंगे कि बुलबुल ये देख करके काफ़ी परेशान होती है, पूरा घर घबरा जाता है और इतने में सभी लोग सिद्धार्थ को हॉस्पिटल ले जाते हैं। वीर भी वहीं पर पहुंचता है। वीर काफ़ी सोच में डूबा होता है। इधर आप देखें बुलबुल भगवान जी के सामने प्रार्थना कर रही होती है सिद्धार्थ जी के लिए और वानी के परिवार के लिए। इधर आप देखेंगे अवंतिका आ जाती है और यहाँ पे दृष्टि भी खड़ी देख रही होती है। इधर आप देखेंगे कि व्योम भी भगवान जी के सामने खड़ा होकर अपने पापा के लिए प्रार्थना करता है और इधर वानी भी बैठी होती है। वो वानी के पास आता है और वानी कहती है कि तुम्हारे पापा ठीक हो जाएंगे और दोनों लोग सिद्धार्थ के लिए भगवान जी से प्रार्थना करते हैं। वानी अपने बेटे व्योम को समझाती है। इधर मासा बैठी होती है, मासा बहुत परेशान होती है, दृष्टि भी खड़ी होती है, सभी लोग मौजूद होते हैं और आप देखेंगे मासा बहुत परेशान होती है। इतने में बुलबुल आ जाती है, बुलबुल खड़ी होती है, सभी लोग भगवान जी से प्रार्थना कर रहे होते हैं। वीर सभी को शांत करने की कोशिश करता है लेकिन बुलबुल कहती है कि सभी से कहती है कि वो आप लोगों को क्या लगता है कि हमने गलत किया है, मैंने व्योम और बानी जी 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 की खुशी के लिए ये सब किया है, मानते हैं कि मैंने सब कुछ किया है, सारा सब कुछ मैंने ही किया है, लेकिन मैंने जीजी की खुशी के लिए ये सब किया है। आज आपने देखा वानी जीजी आज अपने शादी के जोड़े में कितनी खुश थी और मैं प्रार्थना करती हूँ भगवान जी से वो हमेशा ऐसे ही खुश रहे।
शायद आप लोगों ने नहीं देखा होगा, लेकिन मैंने उनकी खुशी देखी है। और फिर बुलबुल मासा के सामने हाथ जोड़कर बैठ जाती है और कहती है, मासा, आप मुझे माफ़ कर दीजिए, मैंने जो भी किया वो बानी जीजी और व्योम के लिए किया है। और आपको नहीं दिखता है कि बानी जीजी आज कितनी खुश हैं। और बुलबुल घर के सभी लोगों को समझाती है, वो वानी की खुशी के लिए कहती है, सबको माफ़ कर दीजिए। बुलबुल कहती है कि उन लोगों ने जो कुछ भी किया वो गलत नहीं था। प्यार में जो सही और गलत नहीं देखा जाता है, छोटा बड़ा नहीं देखा जाता है। और उनसे एक गलती हो गई, सिद्धार्थ जी अपनी गलती के लिए दिल से माफ़ी भी मांगना चाहते हैं, लेकिन आप लोग नहीं माफ़ कर रहे। और प्यार में ये सब नहीं होता है, आप लोग उनको एक गलती के लिए माफ़ नहीं कर सकते हैं, प्लीज़ उन्हें माफ़ कर दीजिए। सिद्धार्थ जी अपनी गलती के लिए शर्मिंदा है कि वो पहले भाग गए थे, लेकिन आज देखिए, आज वो नहीं भागे, आज वो वहीं खड़े रहे। आज उनके पास भागने के मौके थे, फिर भी नहीं भागे। और बुलबुल मासा के सामने रिक्वेस्ट करती है। और इधर आप देखेंगे दृष्टि वहीं पर खड़ी होती है और वहाँ पर मासा इधर उधर देखती हैं पहले, और फिर मासा कहती हैं कि बुलबुल उठो, और बुलबुल को वो उठाती हैं और फिर कहती हैं वानी इधर आओ, और फिर वो वानी को भी बुलाती हैं। बुलबुल और वानी का हाथ पकड़ करके वो उन दोनों को वहाँ से ले जाती हैं। और आप देखेंगे कि वो वीर से कहती हैं कि वानी को लेकर के आओ, तो बुलबुल को लेकर मासा जाती हैं। इधर यहाँ पर दृष्टि खड़ी होती है, बहुत खुश होती है घर पर। मासा बुलबुल को लेकर हॉस्पिटल जाती हैं और मासा बताती हैं कि एक लड़की की शादी, उसका घर बसना एक माँ के लिए बहुत बड़ी बात होती है। एक माँ यही चाहती है कि उसकी बेटी अच्छे घर में जाए और खुशी खुशी रहे और माँ उसका कन्यादान करे। और मैं ये सब नहीं कर पाई, लेकिन लेकिन बुलबुल तुमने वानी के लिए बहुत कुछ किया है और मैं जानती हूँ कि वानी बहुत खुश है, लेकिन अब तुम लोग मुझे माफ़ कर दो वानी बेटा, तो मुझे माफ़ कर दो। तो वानी अपनी मासा को माफ़ कर देती है। और आप देखेंगे वानी कहती है कि माँ कोई नहीं, कोई गलती नहीं की आपने। और फिर वो दोनों लोग गले लग जाते हैं। वीर दूर से खड़ा देख रहा होता है। वानी काफ़ी खुश होती है। मासा अपनी बेटी को देख करके बहुत खुश होती है। मासा कहती है मुझे अभी एक से और माफ़ी मांगनी है। वो सिद्धार्थ की तरफ देखती है और सिद्धार्थ मासा को देख रहे होते हैं। व्योम भी वहीं पर खड़ा होता है और आप देखेंगे कि मासा सिद्धार्थ से माफ़ी मांगती हैं।